गाइस, जब आप किसी स्कूल में पढ़ाने के लिए जाते हैं तो आपके सामने दो चैलेंजेस आते हैं। फर्स्ट चैलेंज होता है आपका पर्सनल इंटरव्यू और सेकंड चैलेंज होता है आपका demo class. और गाइस, यदि आपकी ये दोनों चीज़ें काफ़ी अच्छे से हो जाती हैं तो फिर आपका जो सिलेक्शन है वो बिल्कुल पक्का हो जाता है। तो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको शिक्षक के काम आने वाले उन मंत्र को बताने वाला हूं जो मंत्र आपके लिए क्या बहुत ज़्यादा बेनिफिट करेगा। तो गाइस, इस वीडियो को अगर आप पूरा देखते हैं तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। और गाइस, अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करते हो जो मैं आपको पॉइंट्स बताने वाला हूं, तो गाइस आप कभी भी इंटरव्यू में, आप कभी भी demo class में क्या रिजेक्ट नहीं होंगे। तो चलिए इस वीडियो में हम सारे पॉइंट को कवर कर लेते हैं और सभी पॉइंट को वन बाय वन डिस्कस करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब आप किसी स्कूल में डेमो के लिए जाते हैं या फिर आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो देखिए सबसे पहले आप क्या है रिसेप्शन पे जाएंगे। अब रिसेप्शन पे आप क्या करेंगे, अपना आपको क्या है रिज्यूम देना है। अब गाइस, कई बार क्या होता है कि डायरेक्टली रिसेप्शन से आपको क्या प्रिंसिपल सर या मैम के पास भेज दिया जाता है और वहाँ पर आपका क्या इंटरव्यू ले लिया जाता है। और गाइस, कई बार ऐसा होता है कि आपको क्या है एक डेट दे दी जाती है, उस डेट पर आपको बुला के क्या है आपको क्या बुलाया जाता है, फिर आपकी जो मुलाकात है वो प्रिंसिपल सर या प्रिंसिपल मैम से होती है। अब गाइस, वहाँ पे जब आप जाते हैं तो सबसे पहले आपका क्या है वो रिज्यूम जाता है, उस रिज्यूम को पहले देखा जाता है। अब उस रिज्यूम को देखने के बाद सारी एनालिसिस कर लेते हैं प्रिंसिपल सर मैम और वो आपके लिए क्वेश्चंस तैयार कर लेते हैं। अब वो आपसे क्वेश्चन पूछने वाले हैं। तो देखिए, जब आप सबसे पहले जब एंट्री लेंगे, जब भी आप प्रिंसिपल ऑफिस में एंट्री लेंगे तो आपको देखिए विश करना उनको। अगर मॉर्निंग है तो गुड मॉर्निंग मैम सर बोलिए, अगर दोपहर है तो आप गुड आफ्टरनून सर मैम बोलिए, अगर इवनिंग है तो गुड इवनिंग बोलिए। तो नॉर्मली जब आप जाएंगे तो मॉर्निंग होगा या आफ्टरनून होगा, यही दो टाइमिंग होगी, क्योंकि इवनिंग में कभी भी स्कूल में आपको इंटरव्यू के लिए नहीं बुलाया जाता है। तो गाइस, ये तो चीज़ आप समझ गए। अब गाइस, आप क्या है जो भी आंसर देने वाले हैं, जो भी आपके सामने क्वेश्चंस आने वाले हैं, उनका क्या है पोलाइटली आंसर दीजिए। आपको देखिए क्या बिल्कुल नर्वस नहीं होना है। देखिए कई बार क्या होता है कि जब हम नए नए टीचर बनने के लिए जाते हैं तो अपने दिमाग में ये बसा के जाते हैं, अरे क्या पूछेंगे, कहीं ऐसा पूछ दिया कि हमको नहीं आया तो। तो गाइस देखिए एक बात, एक बात आप ये समझ लो कि जिस पोस्ट पे वो प्रिंसिपल बैठा हुआ है, अगर उस पोस्ट पे बैठे हुए व्यक्ति से अगर आप सब्जेक्टिव नॉलेज पूछोगे हर एक चीज़, तो गाइस वो भी नहीं बता पाएगा। ये बिल्कुल तय है। कोई भी पर्सन हो, अगर उससे आप हर एक चीज़ पूछो तो गाइस ज़रूरी नहीं वो बता पाए।
तो गाइस आपको बस एक बात ये ध्यान रखना है कि जो भी आपने पढ़ा है, जो जिस सब्जेक्ट के लिए आप गए हैं, बेहिचके आप प्रॉपरली बोलिए। अगर आपको कोई चीज़ नहीं आती है तो कॉन्फिडेंस के साथ आंसर दीजिए कि सर मुझे अभी याद नहीं है। ये मत बोलिए I am sorry, I am sorry कोई आपका राइट आंसर नहीं है। आपको बोलना है कि सर या मैम मुझे अभी रिमेंबर नहीं है, मैंने पढ़ा हुआ था बट अभी मुझे याद नहीं आ रहा है। देखिए आपको जो आंसर देने हैं वो एक कॉन्फिडेंस के साथ देने हैं। आपका जो कॉन्फिडेंस है वही आपका जो सिलेक्शन है वो कराएगा। देखिए इंपॉर्टेंट ये है कि आप क्लास में खड़े होकर कितना कॉन्फिडेंस के साथ बच्चों को हैंडल कर ले जाते हो। अगर आप प्रिंसिपल को हैंडल कर ले गए तो ऑब्वियस सी बात है कि आप बच्चों को आराम से हैंडल कर ले जाओगे। तो वही कॉन्फिडेंस आपको क्या है अपने प्रिंसिपल को दिखाना है जिस स्कूल में आप गए हैं। और गाइस जब आप अपना कॉन्फिडेंस दिखाएंगे तो गाइस आपका जो सिलेक्शन है वो पक्का होगा। और गाइस देखिए जो भी आंसर्स आप दें उसको कॉन्फिडेंस के साथ बोलिए, मतलब ये नहीं कि मुंह लटका के बोलना है सर सर, ये सब नहीं करना है। आपको बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ और मुस्कुराते हुए बिल्कुल आंसर दीजिए। ये मत सोचिए कि आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। अगर देखिए आप कॉन्फिडेंस के साथ बिल्कुल आंसर देंगे तो गाइस आप ये मान के चलिए जब भी आप स्कूल में पढ़ाने के लिए जाते हैं तो गाइस मोस्टली टाइम प्रिंसिपल यही चेक करते हैं कि क्या ये जब स्कूल में क्लास लेंगे क्या ये पूरे एटमॉस्फेयर को हैंडल कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। उनका मेन मोटो ये होता है। अब देखिए अगर उनको लगा कि ये हैंडल कर ले जाएंगे तो वो आपको जॉब दे देंगे। और गाइस फिर आपका जब इंटरव्यू हो जाता है तो फिर जब वो आपको डेमो के लिए भेजते हैं तो फिर क्लास में आपको भेजा जाता है। जब आप क्लास में जाते हैं तो देखिए क्लास में जब आप एंटर करते हैं तो देखिए आप अपने बारे में इंट्रोडक्शन अगर देना चाहते हैं तो दें, अदरवाइज ना दें, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट जब आप क्लास में एंटर करें तो कम से कम आप ये बोल सकते हैं गुड मॉर्निंग क्लास या गुड आफ्टरनून क्लास। तो बच्चों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस टॉपिक को। और गाइस देखिए काफ़ी टीचर क्या करते हैं, मान लीजिए इंग्लिश मीडियम स्कूल में गए, बिल्कुल फ्लुएंट इंग्लिश बोलना शुरू कर दिए। अब गाइस आपसे मैं बिल्कुल रियलिटी बता रहा हूँ, आप किसी भी स्कूल में चले जाइए, कुछ ही स्कूल को आप छोड़ दें, बाकी सभी स्कूलों में बच्चे जो कंफर्टेबल होते हैं वो हिंदी और इंग्लिश मिक्स कॉम्बिनेशन से कंफर्टेबल होते हैं। गाइस हंड्रेड परसेंट इंग्लिश का बच्चे कंफर्टेबल बहुत ही कम स्कूलों में होते हैं। तो गाइस आप जिस स्कूल में जा रहे हैं उस स्कूल के बारे में थोड़ा पता कर लीजिए कि भाई इस स्कूल में टोटली इंग्लिश चलता है या कॉम्बिनेशन चलता है, मतलब ये सब चीज़ें आप क्या पता कर सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे अरे मैं स्कूल में गया हूँ, मुझे क्या पता भाई क्या चलता है, क्या मैं हर स्कूल के बारे में खोजता फिरूँगा।
तो देखिए, आपको खोजना नहीं है। आप जब भी स्कूल में जाएंगे, जब आपका डेमो लिया जाएगा, तो गाइस आपको कहीं ना कहीं स्टाफ रूम में बैठने का मौका ज़रूर मिल जाएगा, या फिर अगर आपको मिल बैठने का मौका नहीं भी मिलता है तो दिक्कत की बात नहीं है, आपके आसपास कुछ ना कुछ टीचर ज़रूर होंगे। तो उन टीचर से आप थोड़ा पूछ सकते हैं, बात कर सकते हैं कि सर यहाँ पर जो बच्चे पढ़ते हैं वो कैसे पढ़ते हैं, हिंदी इंग्लिश में मिक्स पढ़ते हैं या हिंदी ज़्यादा समझते हैं या इंग्लिश ज़्यादा समझते हैं, कैसा एटमॉस्फेयर है, ये चीज़ आप टीचर से पूछ सकते हैं। तो दो तीन टीचरों से आप पूछिए, आपको सारी सच्चाई हकीकत आपके सामने आ जाएगी। और गाइस फिर उसी के अकॉर्डिंग आपको क्या है, अपना रिस्पॉन्स देना है। और गाइस सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो आपको ध्यान रखनी है, देखिए कई बार मैंने देखा है कि काफ़ी जो लोग होते हैं जो टीचर के लिए अप्लाई करते हैं वो क्या करते हैं, इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं लेकिन Jeans पहन के जा रहे हैं, अपना पार्टी वियर Shirt पहन के जा रहे हैं, लेडीज़ें अपना फैंसी आइटम पहन के जा रही हैं। तो गाइस आप खुद सोच के देखिए, यदि आप मेल कैंडिडेट हो या फिर फीमेल कैंडिडेट हो तो गाइस जो फॉर्मल ड्रेस होती है उसको आप पहन कर जाइए। आप जो पार्टी वेयर कपड़े हैं उनको बिल्कुल पूरी तरीके से अवॉइड करिए। गाइस जो आपका प्रेजेंस है वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए। गाइस कहते हैं जो पर्सनैलिटी है अगर वो लोगों को कहते हैं कि लोगों को अट्रैक्ट अगर करती है तो फिर लोग आपके साथ क्या जुड़े रहते हैं। तो गाइस वही चीज़ आपको ध्यान रखना है, आपकी जो पर्सनैलिटी है वो काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। और अगर आपकी पर्सनैलिटी ने लोगों को इम्प्रेस कर दिया तो फिर डेफिनेटली आपका सिलेक्शन है, आपको कोई भी रिजेक्ट नहीं कर सकता है। और गाइस एक बात ये भी ध्यान रखिएगा, कई बार क्या होगा कि आप जिस क्लास में डेमो दे रहे होंगे उस क्लास में हो सकता है पीछे से दो तीन टीचर बैठा दिए जाएं या बीच में आके बैठ जाएं, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि विंडो से आपको चेक किया जा रहा हो। ये चीज़ें पॉसिबल हो सकती हैं। गाइस अब देखिए जो अभी का ज़माना है उसमें देखिए क्या होता है कि अब क्लास में टीचरों को क्या बहुत कम बैठाला जाता है। अब क्या किया जाता है, विंडो के पास टीचर को या प्रिंसिपल सर खुद आके या मैम आके या किसी को भेजकर ये चेक करवाते हैं कि भाई वो सही पढ़ा रहे हैं कि नहीं पढ़ा रहे हैं, या वो मैम आएंगे तो सही पढ़ा रहे हैं कि नहीं पढ़ा रही हैं, तो ये चेक करवाते हैं। बाकी का फिर क्या है, जो क्लास होती है, क्लास में बच्चे होते हैं, उनसे रिस्पॉन्स लिया जाता है कि भाई जो मैम या सर आए थे पढ़ाने के लिए नए वाले, वो सही पढ़ा रहे हैं कि नहीं, आपको कितना समझ में आ रहा है। तो गाइस बाकी फिर बच्चों से पूछा जाता है। फिर इन सब चीज़ों के बेसिस पर डिसीजन लिया जाता है कि भाई किस टीचर को जॉब मिलने वाली है।
तो गाइस मैंने आपको समझाने का पूरा प्रयास किया और काफ़ी पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस किए। और गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके लिए मैंने teaching के लिए काफ़ी वीडियो डाल रखे हैं, वो सभी वीडियो आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। गाइस प्लेलिस्ट का नाम है होम ट्यूशन होम ट्यूटर। इस प्लेलिस्ट में आपको होम ट्यूशन, स्कूल डेमो, सभी प्रकार के teaching के वीडियो मिलेंगे। उन वीडियोस को देखकर आप अपनी नॉलेज को एनहेंस कर सकते हैं और काफ़ी अच्छी अर्निंग भी कर सकते हैं। तो गाइस ऐसे वीडियोस पाने के लिए आप अभी हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, नोटिस में दबाएं, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहते हैं। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए शुक्रिया।